अब आप करते हैं next one जिसका हम बात करेंगे properties of concrete properties of concrete चलिए तो सबसे पहला property और important property जिसको हम discuss करेंगे वो आपके पास है workability क्या है workability क्या है workability चलिए पहले मैं एक बार लिख देता हूँ फिद आपको इसको explain करता हूँ देखो अगर आप किसी सही पूछोगे workability क्या है तो वह आपको एक ही चीज बताएगा वह आपको एक ही चीज बताएगा it is refer to it is refer refer as ease of work with concrete ease of work with concrete known as workability सब लोग यही कहते हैं मतलब अगर आप सो लोगों से पूछोगे तो असी लोगों का अंसर आपको यही मिलेगा कि अधिकेशन भी खतम हो गया के सब अधिकेशन यह कभी स्टार्ट किया है भाई सर्फ्राज यह तुमने कभी स्टार्ट किया रिविजन कर रहे के तुम है भाई रिविजन थोगे ना कर रहे हैं चलो हम कैसे बताएंगे workability को क्या होता है ठीक है उसके बारे में हम कैसे बताएंगे कैंगे workability is workability is the is the is the is with a is with a conquered can be can be mixer can be mixer transported placing compacting and and देखिए दो तरीके से हम इसको define कर सकते हैं किन तरीके से दो तरीके से ये दो definition मैंने आपको लिखवा दी है सर हिंदी में भी बता दीजिए हाँ ठीक है बता देंगे सर पटना ओफलाइन वाली की हुई थी शायद अरे वो हम नहीं करवा रहे थे वो कोई और सर करवा रहे थे वो हम नहीं करवा रहे थे वो कोई और सर करवा रहे थे हमारा भी ओफलाइन चांदा था इसलिए वो ओफलाइन चांदा था तो time नहीं मिल पा रहा था इसलिए ठीक है? चलिए देखे simple सा बात आता है कि अगर तुम किसी से पूछोगे तो वो यही कहेगा हाँ हाँ कि concrete को असानी से use में लेना concrete को असानी से use में लेना क्या कहलाता है workability यह सब कोई बताता है define करेंगे अब हमने क्या बताया है? आप हमने कहा है concrete को असानी से use में लेना बट कहां पर कि हम उसको असानी से mix कर सके हम उसको असानी से mix कर सके हम कहीं उसे ले जा सके मतलब transporting कर सके उसको उसके form work में रख सके, मतलब placing कर सके, उसके बाद में उसको compaction कर सके जो कि उसमें से air whites remove हो सके तो असानी से compaction कर सके compaction करने के बाद हमें finishing भी करनी होती है कि उसका appearance अच्छा बना रहे तो उसके finishing भी कर सके तो अगर आप ये 5 काम असानी से कर पा रहे हैं तो वो है workability कहलाएगा अगर इन 5 काम में से कहीं पे भी concrete सूख गया और इतना workable नहीं रहा कि ये कोई काम असानी से हो जाए तो समझ जाएना कि वो unworkable कलाएगा क्या कलाएगा तो आज से हमें ये नहीं बोलना है कि concrete का मतलब होता है कि use में लेना concrete का मतलब होता है कि आप उसको mix कर पा रहे हो concrete का मतलब होता है कि आप उसको ले जा पा रहे है कहीं रख पा रहे है compaction कर पा रहे है finishing कर पा रहे है तो वह workable है अगर इन पांचों में से मानगे चलो कि ये चार काम और finishing नहीं हो पा रहे है तो भी हम यही कहेंगे workable नहीं है समझ गे बात को एक भी काम रहा ना तो हम यह मान के चलेंगे कि वर्किबल नहीं था केलियर है कि अब हम किसको वर्किबलीटी कहेंगे हाँ मार्च में करवाया था मार्च में नहीं मही में बना लिया 35 से 40 अधर डिपेंड करता है कौन कैसे लिखता है यह नोट कर लिया क्या यह नोट कर लिया आपने अब बात आती है कि किन किन फेक्टर पर डिपेंड करता है अभी बात आती है कि किन किन फेक्टर पर डिपेंड करता है तो पहले आप लिखेगा पहले आप लिखेगा workability of concrete is depend on following factor क्या लिखेंगे workability of concrete is depend on following factor workability of concrete is depend on following depend on following factor depends on following factor पहला पहला water content तो आप पताईए कि आप पानी से क्या समस्ते हैं क्या पानी को बढ़ाने पर workability को बढ़ाया जा सकता है क्या आपको लगता है कि workability भढ़ेगा बताईए क्या water content से क्या workability भढ़ता है देखो दो बाते आती हैं एक आती है theoretical एक आती है practical हाँ बिलकुल सही ये सही कहा बढ़ेगा बढ़ एक limit तक बिलकुल सही बात कहा कि देखो एक आना मैं आपको point to point बता देता हूँ और फिर हम उसको explain लग तरीकस करेंगे ठीक है देखो simple way में अगर हम बात करें अगर हम simple way में बात करें तो water content directly proportional है workability के बाई जैसे question आता है ना तो वो तुम्हें आपको direct बता देता हूँ तो ये लिख लो ये लिख लो हना तुम क्या बोलोगे कि water content के directly है ये आप simple से याद रखो ओके चलिए तो अब बात करते हैं दूसरे तरीके से कि sir workability बढ़ती है workability के देखो मतलब क्या था workability का मतलब ये था कि आप concrete को mix कर पा रहे हैं एक बात बताओ क्या पानी डाले जाओगे डाले जाओगे क्या mixing अच्छे से हो पाएगी अरे भाई बहने लग जाएगा क्या ह बहने लग जाएगा तो क्या ये workability हुआ ये workability नहीं हुआ तो यही बात आती है कि no doubt कि partner बढ़ाने से workability बढ़ती है बट एक limit तक उससे जाद अगर आपने बढ़ाया तो concrete बहने लग जाएगा तो concrete बहने लग जाएगा इस कारण से हम एक limit तक ही इसको बढ़ा सकते हैं इ आता तो cut up add a mix करना ही रोटी बन जाएगा आता को उतना ही mix करना कि रोटी बन जाएगा हा नहीं तो क्या बन जाएगा पता नहीं फिर तो हना चलो तो लिखिये लिखिये कॉंक्रेट अट प्योर ठीक है चलो लिखें ओनली एडिशन ओफ वाटर लिफर अ और अली एडिशन और अषर अडिशन ओवाटर अनॉ अशन अवाटर India व खख अनौ प्याल का शिवाटर आड अवाट श्याट। workability over over workability it only increase it only increase its liquidity its only increase liquidity jis hum kya kate hain jis hum flow duty b kate with its only increase liquidity of concrete it also reduce the strength of concrete लेज़े लेज़े लेख लो और simple सी बात पूछे कि भाई पानी workability के कैसे proportional है तो directly proportional है बट याद रखना only पानी बढ़ाने से सिर्फ तुम्हारा liquidity बढ़ता है workability नहीं बढ़ता है liquidity क्या होता है कि concrete के साथ में बह जाना concrete के साथ में concrete का बह जाना वह liquidity कलाता है और जब ऐसा होगा तो तुम्हारा जो concrete का strength है वह भी कम होगा flow करने की ability बिल्कुल सही flow शबाज ठीके तो अगर आपको पानी बढ़ाना है तो एक limit तक ही बढ़ाएंगे एक limit तक ही बढ़ाएंगे जैसे कि आपके पास code में discuss कर रखा होगा जैसे आपके पास code में discuss कर रखा होगा उतना ही हम increase करेंगे ठीके बना लिए इसको संतोस बेटा हिंदी लिख लेना कैन लिखना only पानी के बढ़ाने से केवल पानी के बढ़ाने से workability पर कोई फरक नहीं पढ़ता परंतु concrete की liquidity भड़ जाती है जिसके कारण concrete पानी के साथ बेहने लग जाती है और हमारे strength को reduce करती है करते हैं